तो निश्चित वो पश्चिम की ओर गया है। राजस्थान में लगी हुई है। कितनी, नीतीश कुमार ने कहा था, लेकिन उससे भी बड़ा झूठा नीतीश कुमार। कैसे करेक्टर गिराते हो नेताओं का। इस लड़की को, जिस पुलिसकर्मी को, सुनीता यादव को सम्मानित करना चाहिए था गुजरात सरकार को, केंद्र सरकार को, उसको ऊपर जांच बिठाती है भाजपा सरकार। पूरा देश कोरोना के महामारी बीमारी से लड़ने में लगा हुआ, लेकिन भारतीय जनता पार्टी सरकार गिराने में राजस्थान में लगी हुई है, मध्य प्रदेश में सरकार बनाने में लगी हुई थी, अब राजस्थान में लगी हुई है। कितनी कितनी बेचैनी सत्ता के ये भूख, ये भारतीय जनता पार्टी के लोग प्रधानमंत्री पार्लियामेंट में कहते हैं मुझे सत्ता का लोभ नहीं है। अरे प्रधानमंत्री जीवन में कभी सच बोला ही नहीं। प्रधानमंत्री ने कहा कि मैं पूरब जाऊंगा तो निश्चित वो पश्चिम की ओर गया है। प्रधानमंत्री का भाषण उल्टा होता है, वो बोलता कुछ है, करता कुछ और है। तो प्रधानमंत्री इससे बड़ा फ्रॉड प्रधानमंत्री भारत के इतिहास में कभी नहीं हुआ। Fraud, Amit Shah fraud, Yogi Adityanath fraud, fraud. Bharatiya Janata Party का मतलब है भारत जलाओ पार्टी, भारत जलाओ पार्टी भारतीय जनता पार्टी का मतलब है। और वो नीतीश कुमार ने कहा था कि सबसे बड़का झूठा पार्टी भी सत्य है। झूठ के अलावा कभी जीवन में कभी भारतीय जनता पार्टी के किसी नेता सच कभी बोला ही नहीं भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने। लेकिन उससे भी बड़ा झूठा नीतीश कुमार। मिट्टी में मिल जाऊंगा, भाजपा में नहीं जाऊंगा, तो थूक के चाट लिया ना नीतीश कुमार। कैसे करेक्टर गिराते हो नेताओं का। उदाहरण दिया भक्तों, किरण बेदी, याद है इंदिरा गांधी का चलान काटा था गाड़ी का। नहीं कोई जवाब होगा, बस गाली ही दोगे, इसके अलावा कोई संस्कार नहीं सीख सकते हो।
चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और ताज़ा अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।